हेलो दोस्तों स्वागत है आपका हमारे चैनल बायो वैडिक्स में और आज हम लाए हैं आपके लिए एक और बेहद जरूरी वीडियो जिसमें हम बात करेंगे दोस्तों के डाइबिटीज के मरीजों के लिए कैसे लापकारी है लैसुन जी है दोस्तों आज हम आपको बताएंगे के डाइबिटीज के मरीज अपनी ब्लड शुगर को कंट्रोल में लाने के लिए लैसुन का प्रियोग कैसे करें और दोस्तों आपको ये भी बताएंगे के डाइबिटीज में किन लोगों को लैसुन का सेवन नहीं करना चाहिए दोस्तों आज दी जाने वाली जानकारी अगर आपको पसंद आती है तो प्लीज हमें लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजेगा तो आए शुरू करते हैं वीडियो और मैं आपको बता हूँ Diabetes एक तरह का Metabolic Disorder है जो शरीर में इंसुलिन की कमी से होता है दोस्तों आप समझें के Diabetes के मरीजों को अपने खान-पान का विशेश रूप से ध्यान दखने की जरूरत होती है क्योंकि खान-पान के कारण ही कही ना कहीं बलड में Glucose की मातरा एनियंत्रित होती है यानि कभी Blood Sugar बढ़ती है और कभी Blood Sugar घटती है और घटने और बढ़ने की यही इस्थिती कही ना कहीं Diabetes कहलाती है दोस्तों मैं आपको बता हूँ कि अगर आपको Diabetes है तो लहसुन आपके लिए कही ना कहीं कमाल कर सकता है यानि Diabetes के मरीजों के लिए लहसुन औशदिये गुणों से भरपूर होता है दोस्तों लहसुन में मौजूद पोशक तत्वा हमारी Immunity को बढ़ाने के साथ साथ हमारी Body को Detox भी करते हैं यानि शरीर से हानिकारक पैदार्थों को बहार निकालने में साहिक हैं लहसुन दोस्तों लहसुन में जो मौजूद Amino Acid हैं वो हमारे शरीर में Homocysteine की मातरा को कम करते हैं और इसी कारण कहीं न कहीं हमें Heart Attack का खत्रा भी कम होता है और Blood में Glucose की मातरा भी नियंतरित रहती है फिर दोस्तों बात करें कि कैसे खाने है लहसुन तो इसके लिए कुछ खास तरीके हैं आप समझें के पहला तरीका तो यह है कि आप लहसुन की एक दो कलियां रोजाना सुभे खाली पेट कच्ची चबा जाएए यह आपके लिए सबसे बेतर तरीका है लेकिन अगर आपको ऐसा पसंद नहीं है तो आप लहसुन को बारीक कद्दुकस करके सलाद के उपर डालिए और फिर सलाद के साथ खाये लहसुन यह आपको टेस्टी भी लगेगा और काम भी पूरा करेगा फिर एक और तरीका है दोस्तों कि इन्हें पका करके भी खा सकते हैं यानि लहसुन की सबजी बना करके खाईए यह बहुत टेस्टी लगती है इसका स्वाद भी बेतर है और गुण भी भरपूर है फिर दोस्तों एक और तरीका है कि आप लहसुन की चाय यानि गार्लिक टी बना करके पी सकते हैं, रोजाना सुबह खाली पेट और ये कोई सा भी तरीका अपनाई है, ये सभी आपको काम करेंगे फिर दोस्तों बात करें कि कौन लोग हैं जिने लैसुन नहीं खाना चाहिए तो इसमें आप समझें कि अगर आप एसिडिटी की समस्या से परेशान है, आपको गैस बन रही है या आपका पेट दर्ध है या पेट फुल रहा है तो ऐसे इस्तिती में आपको लैसुन का सेवन नहीं करना चाहिए, समस्या बढ़ सकती है फिर दूसरी बात है दोस्तों कि अगर आपके मूँसे बदभू आती है तो आप लैसुन का इस्तमाल ना करें क्योंकि अगर आपके मूँसे बदभू आती है तो लैसुन इस बदभू को बढ़ाएगा फिर दोस्तो एक और condition है कि अगर आपको सरदर्द रहता है बहुत सारे लोगों को blood pressure की समस्या की वज़े से सरदर्द रहता है तो अगर आपको भी सरदर्द रहता है तो आप कच्छे लस्टन का सेवन ना करें इससे आपको नुकसान हो सकता है तो दोस्तो आज के लिए इतना ही और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद आज दीकाई जानकारी अगर आपको पसंद आई हो दोस्तो तो प्लीज हमें लाइक और शेर जरूर कीजीगा और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज हमें सब्सक्राइब भी करें धन्यवाद